साथियों, जिन्होंने यूरिया तक लिए किसानों पर लाठियां चलाई, वो गांव किसान का हित नहीं सोच सकते। Sitapur के किसान कभी नहीं भूल सकते कि कैसे गन्ना बेचने आए किसानों पर मिल के फाटक के सामने लाठियां बरसाई गई थी। ये Sitapur की बात आपको याद होगी भाइयों। इनका ट्रैक रिकॉर्ड गन्ना फैक्ट्रियों को बंद करने का भी रहा है। योगी सरकार नई गन्ना फैक्ट्रियां भी लगा रही है और पुरानी फैक्ट्रियों की क्षमता भी बढ़ा रही है। आज गन्ना किसान को पर्ची घर बैठे अपने मोबाइल पर ही मिल रही है। हम इथेनॉल के उत्पादन पर भी जोर दे रहे हैं ताकि गन्ना किसानों को आय का एक और विकल्प मिले। पशुपालन से गांव के किसान की आमदनी बढ़े, इसके लिए भी हम ईमानदार प्रयास कर रहे हैं। हम बेसहारा पशुओं के लिए पशुशालाएं बनवा रहे हैं ताकि किसानों की दिक्कत कम हो। कोशिश ये भी है कि पशुओं के गोबर से भी अतिरिक्त आय किसान को मिलना शुरू हो जाए। साथियों, UP का विकास वो लोग नहीं कर सकते जो दंगाइयों को, गुंडों को, माफियाओं को बढ़ावा देते हैं। Uttar Pradesh के जागरूक लोग इस बात को भली भांति जानते हैं, इसलिए Uttar Pradesh के लोग जी जान से कह रहे हैं, आएगी तो भाजपा ही, आएगी तो भाजपा ही, आएंगे तो योगी ही। लेकिन आपको एक बात का ध्यान रखना है, ये दंगावादी आप लोगों को बांटने की हर संभव कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आपको एकजुट रहना है। एकजुट होकर के मतदान करना है। और आप याद रखिए, पहले मतदान, कमल निशान, फिर दूसरा कोई काम।